गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। मार्केट आज आप देख रहे हैं थोड़ा सा नीचे आया है, यानी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ नब्बे बानवे इस रेंज में चल रहा है। आ, इसकी वजह देखिए, एक तो कल binance का थोड़ी देर के लिए स्टॉप हो जाना। binance ने कल, खैर उन्होंने अनाउंसमेंट किया था, उसके बाद ही ये सब किया, ऐसा नहीं था कि अचानक से सब कुछ हुआ और उस चीज़ को उन्होंने सही भी कर लिया। एक बग था जिसकी वजह से, वो मैंने रात भी आपको अपडेट किया था, तो कुछ थोड़ा सा करीब दो तीन घंटे का मामला और गड़बड़ रहा binance का, तो वहाँ उन्होंने सारी स्टॉप कर दिया था ट्रेडिंग वगैरह और स्टॉप स्पॉट ट्रेडिंग, तो उसकी वजह से थोड़ा सा पैनिक रहा। तो उस टाइम पर ज़रूर एक हज़ार डॉलर के आसपास उस टाइम पर भी बीटीसी नीचे आया था, लेकिन उसके बाद फिर से रिकवर किया, फिर से उसी रेंज में चल रहा है। तो अब कहीं ना कहीं थोड़ा सा देखिए वो पैनिक अभी भी काम कर रहा है। और दूसरा और पैनिक जो भी क्रिएट हो रहा है वो हो रहा है अमेरिका से। देखिए अमेरिका में Bank of America के शेयर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से गिर रहे हैं और अमेरिका का बैंकिंग सिस्टम थोड़ा सा अभी फ्लॉप होता हुआ नज़र आ रहा है। उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं जो है देखिए थोड़ा सा पैनिक तो है। और, और कोई अभी ऐसी बहुत बड़ी न्यूज़ या कहीं से कोई बहुत बड़ा क्रिप्टो के खिलाफ कुछ निकल रहा है ऐसा नहीं है, केवल और केवल अमेरिका में ही अभी जो चल रहा है वो सब वहीं से चल रहा है। तो वहाँ फ़िलहाल जो बैंकिंग सिस्टम है आप देख रहे हैं एक के बाद एक अमेरिका के पांच बैंक पहले ही धराशायी हो चुके हैं। अब Bank of America उसके भी शेयर बहुत ज़बरदस्त तरीके से गिर रहे हैं। इसके एवज में आप ये मान लीजिए बैंक अमेरिका ने 400 बिलियन डॉलर्स की एक्स्ट्रा छपाई करी, उसमें से 120 बिलियन जो है बैंकों को ऑलरेडी दिया जा चुका है, सिर्फ इसलिए कि ये बैंक बचे रहें। अगर बैंक इसी इसी तरीके से डाउन होते रहेंगे तो देखिए कहीं ना कहीं अमेरिका के लिए बहुत ही चिंता का विषय हो जाएगा कि भाई बैंकों का क्रैश होना। अमेरिकी गवर्नमेंट यही सोचती है कि कहीं ना कहीं बैंकों का कोलैप्स होना शायद crypto currency ही वजह है, crypto currency की वजह से बैंक कोलैप्स हो रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये इनकी अपनी नीतियां हैं जिसकी वजह से बैंक कोलैप्स हो रहे हैं। अब ये देखिए Bank of America का मैंने आपको एक चार्ट खोल के दिखाया हुआ है। Bank of America shares fall to lowest level since November 2020, यानी 2020 के बाद सबसे निचला स्तर है Bank of America का, जहां पर उसके शेयर सबसे ज़्यादा नीचे आए हैं और अभी भी डाउन ही हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यही वजह है कि बैंक परेशान हैं और उसकी वजह से अमेरिका परेशान है और उसकी वजह से टारगेट किया जा रहा है crypto currency को। तो ये है सब कुछ अमेरिका का हाल जो कहीं ना कहीं फ़िलहाल वो कहते हैं crypto currency के लिए परेशानी पैदा कर रहा है। और दूसरा कल अमेरिका का, अमेरिका तो था ही, और आपका सीजे binance यानी कि binance एक्सचेंज, जिसकी वजह से आप ये देख रहे हैं कि मार्केट में थोड़ा सा जो है सेलिंग प्रेशर बढ़ा। तो यहाँ पर बीटीसी आपका देख लीजिए सत्ताईस हज़ार छः सौ पाँच सौ इसी की रेंज में भी चल रहा है और मार्केट कैप आपका 1.1 ट्रिलियन अवेलेबल है अभी भी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और समझनी पड़ेगी, अगर यही सब ऐसे चलता रहेगा तो देखिए मार्केट यहाँ से बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा जब तक बीटीसी आपका अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीन सौ के लेवल को होल्ड नहीं करता, जब तक वहाँ दो चार दस दिन टिकता नहीं है, उससे पहले आप ये ना समझ के चलें कि यहाँ पर जो है बीटीसी अप अप और अप होगा, क्योंकि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या स्ट्रॉन्ग जगह जो इसकी है वो नीचे पच्चीस हज़ार दो सौ की है। इससे ऊपर तो इसको अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीन सौ पे टिकना पड़ेगा दो चार दिन, उसके बाद ही इसको हम अप ट्रेंड मान सकते हैं कि वहाँ से फिर ये तो बीटीसी थोड़ा सा ऊपर जाएगा, लेकिन वहाँ तक जाता है फिर नीचे जाता है फिर नीचे। यहाँ कल भी व्हेल्स ने ये मान लीजिए लगभग केवल एक मिनट में दस मिलियन डॉलर का लिक्विडेशन किया, मार्केट नीचे आया, क्योंकि भाई एक्सचेंज और वेल्स को सब पता होता है कि कहाँ पर लॉन्ग हैं और कहाँ पर शॉर्ट्स ज़्यादा हैं। तो केवल एक मिनट के अंदर जो है दस मिलियन डॉलर का सफाया कर दिया। तो गया किसका? ये छोटे इन्वेस्टर का गया, वेल्स का कुछ नहीं जाता, उनको हर एक चीज़ पता होती है। तो यहाँ पर साहब ये हुआ है और मार्केट में आप देख लीजिए सब कुछ रेड ही रेड है आज। और आपका सबसे ज़्यादा ShibaInu के बारे में पूछा जाता है तो ShibaInu देखिए 14 नंबर पे आ गया है, जो 13 पे था वो 14 पे आ गया है और four time zero one zero seven की सीरीज में अभी भी चल रहा है। यहाँ ShibaInu के एक पॉजिटिव न्यूज़ जरूर निकल के आई है कि जो इनका SHIBARIUM दोबारा से एक तरह से डॉक्यूमेंट रिलीज हो गया है और जो प्रॉब्लम पहले थी उसको जो है सही कर दिया गया है। तो कुल मिला के ये नए पॉजिटिव न्यूज़ हो सकती है, लेकिन फिलहाल जो मार्केट की सिचुएशन चल रही है उस हिसाब से ये कहेंगे प्राइस पे कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नज़र आएगा वो आपको नज़र नहीं आएगा। चलिए देखिए Shiba army, we are happy to announce that Shibarium's test net is running again. Do you know access the document to learn how to set your equipment and understand how Shibarium work, you will find the document here. ये लिंक दिया हुआ है और यहाँ पर जो है आपको वो सारी चीज़ें एक तरह से दोबारा से अवेलेबल हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अब ये SHIBARIUM की फिर से चर्चा चलेगी तो यहाँ पर bone और ShibaInu का थोड़ा सा प्राइस कहीं इम्पैक्ट दिखाई दे सकता है, लेकिन जो मार्केट की सिचुएशन है, देखिए अभी प्राइस देखा नहीं है मैंने bone का क्या चल रहा है, लेकिन मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर अभी जो मार्केट के हालात हैं उस हिसाब से आप ये कहो कि प्राइस में बहुत ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नज़र आएगा नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग में थोड़ी सी जो इनसे गलती हुई उसका इम्पैक्ट भी था और अभी जो है मार्केट के जो हालात हैं उस हिसाब से प्राइस में बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क नज़र नहीं आएगा। लेकिन चलिए कम से कम ये जो गलती हुई थी उसको सुधार लिया गया है। bone देखिए, bone का प्राइस जो है 1.1 अभी भी उसी सीरीज में चल रहा है, कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। कल थोड़ा सा ये नीचे ज़रूर गया था, लेकिन जैसे ही ShibaInu की दोबारा से ये SHIBARIUM की न्यूज़ आई, bone का प्राइस जो है लगभग पाँच परसेंट के आसपास ऊपर चला गया और अभी थोड़ा सा साइड वे है। तो मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, देखिए SHIBARIUM का जो भी न्यूज़ आएगा या SHIBARIUM के बारे में जो भी कोई भी किसी तरह की पॉजिटिव न्यूज़ आएगी, आपको bone पर उसका असर ज़रूर दिखाई देगा। तो देखिए ऊपर गया और अब थोड़ा सा साइड वे है। तो अब मैं bone इसे SHIBARIUM के बारे में लगभग जो है चीज़ें अब क्लियर क्लियर हैं। अब तो उसके बारे में जो भी होगा तो पॉजिटिव चीज़ें ही आएंगी, क्योंकि जो गलती हुई थी उसको सुधार दिया गया है। तो bone में आप होल्डिंग रख सकते हैं, लेकिन हम यही कहेंगे हम अभी भी प्रॉफिट में हैं। तो भाई अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो बिल्कुल कीजिए, नहीं कर सकते हैं तो जैसा आपको ठीक लगता है वो कर सकते हैं। पर देखिए रसिया की एक न्यूज़ और है। रसिया ने जो है एक तरह से रेगुलेशंस को पास करने का पूरा एक तरह से ड्राफ्ट कर लिया है और ये आपका अप्रैल में हो जाएगा। तो वन बाई वन धीरे धीरे कुछ देश अपना अलग से अपना रेगुलेशंस बना ही रहे हैं। इससे पहले भी बहुत सारे देश अपने रेगुलेशंस लेके आ चुके हैं। तो रसिया भी उसी लाइन में एक तरह से आगे बढ़ चुका है। अभी इंडिया का देखिए कुछ भी फाइनल नहीं है, इंडिया ने क्या करा है क्या नहीं करा है वो तो अभी एक भी स्टेप का नहीं पता है कि आखिर वो किस स्टेप पर आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन रसिया का कंफर्म हो गया है कि अप्रैल में जो है वो bitcoin और क्रिप्टो रेगुलेशंस को बिल्कुल फुल एंड फाइनल तरीके से लाने वाले हैं। तो ये देखा जाए तो crypto currency के लिए एक अच्छी बात हो गई कि चलिए एक बड़े देश ने और जो है क्रिप्टो को रेगुलेट कर दिया। सबसे बड़ी समस्या अभी अमेरिका है कि ना तो वो अभी रेगुलेशंस फाइनल कर पा रहे हैं और ना ही जो है एक तरह से ये जो पैनिक रोज़ क्रिएट कर रहे हैं उसको ख़त्म कर पा रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम्स देखिए जब तक रहेंगे तब तक crypto currency में थोड़ा सा जो है अप एंड डाउन्स आपको देखने को मिलते रहेंगे। बाकी देखिए मार्केट में और अभी कोई ख़ास चीज़ चल नहीं रही है, यही कुछ अपडेट है। बाकी रमादान चल रहे हैं, नवरात्र चल रहे हैं और आपका वीकेंड भी है, तो वॉल्यूम देखिए अभी कम आएगा मार्केट में। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको रेडिश कलर ज़्यादा नज़र आ सकता है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इम्पैक्ट ज़रूर डालेंगी। तो आप भी खुश रहिए, मस्त रहिए। बाकी अभी बहुत ज़्यादा कुछ और अपडेट नहीं है। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।